नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं वो हो जाता है अपना फूड न्यूट्रिशन और हाइजीन का जो पार्ट नंबर रहने वाला है, पार्ट नंबर हो जाएगा कौन सा, बारह। ठीक है, पार्ट नंबर होगा भी अपना बारह। इससे पहले कि ग्यारह पार्ट दे रखे हैं, डिस्क्रिप्शन दे रखा है लिंक, वहां जाके पढ़ सकते हो। और जो भी लोग कह रहे हैं कि भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है ना, कि भी इंपॉर्टेंट ही दो, तो एक बात मेरी सुन लो भाई सभी लोग, ठीक है, एक बात मेरी सभी लोग सुन लो कि भाई जिसको इंपॉर्टेंट चाहिए वो भाई इंपॉर्टेंट वालों से ले लें, ठीक है, बिल्कुल। यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं इस बुक में, जितने भी क्वेश्चन हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्वेश्चन यहीं से आएंगे, ठीक है। और आप कहो कुछ क्वेश्चन मैं यहाँ से मिस कर दूं, वह क्वेश्चन फिर आ जाए तो आप कहोगे कि क्वेश्चन आए नहीं, ठीक है, क्योंकि क्या है ऑप्शन बाई क्वेश्चन है, तो ऑप्शन बाई क्वेश्चनों में क्या होता है, हमें हर क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से पढ़ना होता है, ठीक है। ओनली आपको पार्ट कितने होंगे, पार्ट चौदह में प्रोवाइड किया जाएगा। पार्ट कितने रहने वाले हैं, चौदह पार्ट रहने वाले हैं इसके, ठीक है, चौदह पार्ट होंगे। चौदह पार्ट को अगर आप पढ़ लोगे तो सौ में से सौ क्वेश्चन आराम से कराओगे, ठीक है। सौ क्वेश्चन और कितने क्वेश्चन के अंदर हजार क्वेश्चन हो जाएंगे इसमें, बस हजार क्वेश्चनों में से सौ क्वेश्चन अगर आप कर भी दोगे, हजार क्वेश्चन कर लोगे और सौ क्वेश्चन में से आने वाले हैं, तो कोई ज्यादा थोड़ी है, है ना, बिल्कुल। तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों की ओर। हजार बारह सौ क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हो, जिसमें जिनमें से सौ क्वेश्चन आना है। सौ क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है, आराम से कर सकते हो हजार पंद्रह सौ क्वेश्चनों में से। तो हजार पंद्रह सौ क्वेश्चन नहीं पढ़ पा रहे हो सौ क्वेश्चनों के लिए, तो आप बेकार हो, है ना। तो बढ़ते हैं भाई यूनिट फोर की बात करते हैं। यूनिट फोर है, लास्ट यूनिट है। यूनिट थ्री मैंने करा रखी है, तीन यूनिट करा दी, ठीक है, ग्यारह पार्टों में। अब जो बारहवीं जो, जो चौथी यूनिट होगी वो किसमें होगी, बारहवें पार्ट में रहने वाली है। तो आज हमारा जो हो जाएगा कम्युनिटी हेल्थ कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट की यहाँ पर बात हो रही है। तो आज हम देखने वाले हैं क्या, डायबिटीज के लिए हर चैप्टर को पढ़ रहे हैं अच्छी प्रकार से, फिर भी आप कह रहे हो important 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 sorry important से इसमें कुछ नहीं होता है, ठीक है, बिल्कुल। एक बार रिपीट, का बहुत यार बकवास मारी गया मैं, जब मैं कुछ ज़्यादा ही बकवास मारी हो गई, कोई बात नहीं। अभी देखो अभी देखो धुआं उड़ाते हैं हम। नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम जो यहाँ पर देखने वाले हैं वो है हमारा फूड न्यूट्रिशन हाइजीन का रहने वाला है पार्ट कौन सा रहने वाला है, पार्ट है यहाँ पर बारह। इसके पहले ग्यारह पार्ट प्रोवाइड कर रखे हैं, ग्यारह पार्ट में मैंने यूनिट थ्री तक आपको करा दिया है। आज हम देखेंगे यूनिट फोर की ओर। तो फ्रेंड्स जो लोग इंपॉर्टेंट की बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट को छोड़ दीजिएगा, पूरी बुक में से क्वेश्चन आपके आपके आने वाले हैं। अरे 1500 क्वेश्चन ही तो पूरे बुक में है, 1500-1600 क्वेश्चन। अगर 1500-1600 क्वेश्चनों में से अगर आपके 100 क्वेश्चन आ रहे हैं तो बहुत बड़ी बात है ये, है ना। और फिर भी आप कह रहे हो कि Important question, important question, तो Important question आपको कहाँ से दिए जाएं? अगर आप 1500-1600 क्वेश्चन नहीं पढ़ पा रहे हो तो बिल्कुल बेकार हो, है ना। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। अरे 1400 मुश्किल से ऐसे होंगे, 1300-1400 क्वेश्चन हैं, 1300 भी नहीं है, 1200 ही क्वेश्चन होंगे, क्योंकि ते, तेरह चौ, तेरह चौदह तो पार्ट ही बनना है इसके। तो 1200 अगर क्वेश्चनों में से 100 क्वेश्चन अगर आ रहे हैं तो कोई ज्यादा क्वेश्चन नहीं है 1200 क्वेश्चन पढ़ने के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चनों की ओर बढ़ते हैं। जो लोग इंपॉर्टेंट कह रहे हैं, इंपॉर्टेंट को छोड़ दीजिएगा, पढ़ाई कीजिएगा अच्छी प्रकार से, जो कि आप हंड्रेड में से हंड्रेड क्वेश्चन करके आओ। अगर हंड्रेड में से आप कितने क्वेश्चन करके आओ, ओनली 40-45 क्वेश्चन करके आ भी जाओगे, इंपॉर्टेंट दे दिया चाहे आपके लिए, तो कोई फायदा नहीं है। अरे हंड्रेड में से हंड्रेड स्कोर कीजिएगा, ठीक है, बिल्कुल। तो बढ़ते हैं यहाँ पर यूनिट फोर की ओर, ठीक है। आज यूनिट फोर में क्या देखने वाले हैं हम, यहाँ पर देखने वाले हैं भाई डायबिटीज के बारे में। डायबिटीज किससे होती है, ठीक है, डायबिटीज है क्या, इसके बारे में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अरे यहाँ से ही तो क्वेश्चन आने वाले हैं इन्हीं में से, है ना, बिल्कुल। बारह तेरह सौ क्वेश्चन पढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है भाई। फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देगा, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, कार्बोहाइड्रेट जो कह रखा है मधुमेह रोग किससे संबंधित है, जो मधुमेह रोग है वह किससे संबंधित हो जाता है, आंसर देना है। पहला दे रखा है तुम्हारा कार्बोहाइड्रेट के चयापचय से संबंधित, ग्लूकोज के पाचन से संबंधित, ग्लूकोज के पाचन ग्लाइकोजन के पाचन से संबंधित, या फिर उपयुक्त सभी। तो यहां आंसर हमारा कौन सा होगा वो आपको बताना है। जो मधुमेह रोग होता है वो किससे संबंधित होता है, ये Important question हो जाता है। कार्बोहाइड्रेट के चयापचय से संबंधित हो जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। ग्लूकोज के पाचन से संबंधित बिल्कुल नहीं होगा, ग्लूकोज के पाचन से ग्लाइकोजन के पाचन संबंधित ये भी नहीं होने वाला है, ठीक है। दोनों की दोनों गलत हैं। क्यों होता है? क्योंकि भाई ग्लूकोज की मात्रा अगर हमारे रक्त में बढ़ती है, ग्लूकोज की मात्रा हमारे रक्त में बढ़ती है तो क्या होता है, कार्ब सॉरी मधुमेह रोग हो जाता है, ठीक है, इसे डायबिटीज कहते हैं। तो वह किसके चयापचय से होगा, तो वो होगा कार्बोहाइड्रेट के चयापचय से संबंधित होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ होगा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है जब ग्लूकोज मूत्र में मूत्र के द्वारा निष्कासित होने लगता है तो ऐसी स्थिति कहलाती है, क्या कहलाती है, पॉलीगिनिया, या फिर हो जाता है ग्लाइकोसीरी ग्लाइकोसीरिया, या फिर एंसुलिनिया, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, यहां पर आंसर देना है। देखो आपको पता है जब ग्लूकोज की मात्रा हमारे मूत्र में बढ़ जाती है, ग्लूकोज सॉरी ग्लूकोज मूत्र के द्वारा निष्कासित किया जाता है, तो कह रहा है इस स्थिति को क्या कहते हैं, इस स्थिति को कहते हैं ग्लाइकोसूरिया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, ग्लाइकोसूरिया। क्योंकि यूरिया की मात्रा में क्या करते हैं हम, बाहर निकालते हैं यूरिया के लिए। तो यहां पर क्या हो जाएगा, तो ग्लाइको ग्लूकोज को मूत्र के द्वारा निकालना है तो क्या हो जाएगा, ग्लाइकोसूरिया हो जाएगा। बिल्कुल आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मधुमेह रोग में ऊतकों से संबंधित जल का उत्सर्जन होने से रोगी को बार बार मूत्र त्याग के लिए जाना पड़ता है, तो यह स्थिति कहलाती है, क्या कहलाती है यहां पर आपको बताना है। पॉलीयूरिया, ग्लाइकोरिया या फिर हो जाता है मूत्र विसर्जन या फिर यूरिया। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? मधुमेह रोग में ऊतकों से, ध्यान रखना, मधुमेह रोग में जो ऊतकों से संबंधित जल का उत्सर्जन होता है, जो ऊतक जो होते हैं, टिश्यू जो होते हैं, वो जल का अधिक जल का क्या करते हैं, उत्सर्जन करते हैं। तो क्या रखा है, बार बार मूत्र त्याग करने के लिए जाना पड़ता है। इस स्थिति को क्या कहते हैं आपको बताना है। तो इस स्थिति को कहते हैं पॉलीयूरिया। क्या कहते हैं भाई? पॉलीयूरिया कहते हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। ध्यान से पढ़ो, अगर ग्लूकोज को नुकसान, ग्लूकोज को निकालेंगे तो क्या कहेंगे? ग्लाइको ग्लाइकोसूरिया। अब यहां पे कह रहा है कि किसको निकालना है भाई, अधिक जल को यहां पर उत्सर्जन किया जा रहा है, तो हम क्या कहेंगे? पॉलीयूरिया। ठीक है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मधुमेह रोग में रोगी को भूख अधिक लगती है। जो मधुमेह रोग होता है उसमें रोगियों का क्या करता है, भूख जो होती है वो अधिक लगती है। इस स्थिति को क्या कहते हैं यहां पर आपको बताना है। इस स्थिति को क्या कहा जाता है, फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। देखो यूरिया, यूरिया तो नहीं कहेंगे, ग्लाइकोजन कहेंगे बिल्कुल गलत, पॉलीफेजिया कहेंगे या फिर ग्लाइकोयूर ग्लाइकोसूरिया कहेंगे। अभी हमने क्या पढ़ा था, ग्लाइकोजन को बाहर निकालेंगे, ग्लूकोज को बाहर निकालेंगे मूत्र के द्वारा, तो क्या होगा, ग्लाइकोसूरिया। तो यहां पर कौन सा बच जाता है, एक ही बच जाता है, कौन सा, पॉलीफेजिया। अगर भूख अधिक लगती है तो उसे क्या कहेंगे, पॉलीफेजिया। आराम से काट के निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मधुमेह रोग में अल्प मात्रा में स्रावित है। मधुमेह रोग में बहुत ही कम मात्रा में स्थापित क्या होता है, कैलोरी, इंसुलिन, प्रोटीन या फिर वसा। तो यहां पर कौन सा भाई, मधुमेह रोग में अल्प मात्रा में क्या स्थापित होगा, इंसुलिन। क्या स्थापित होगा, इंसुलिन। आपको पता है जो हमारा अग्न्याशय होता है उसकी जो लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाएं जो होती हैं उनका स्थापन, उनसे क्या स्थापित होता है, उनसे स्थापित होता है इंसुलिन। क्या स्थापित होता है भाई, इंसुलिन स्थापित होता है, जो क्या करता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देता है और हमारे रक्त में भेज देता है। ठीक है, कहां भेज देता है भाई, हमारे रक्त में भेज देता है। और जब कभी ग्लूकोज की जरूरत होती है हमारे शरीर के लिए, ऊर्जा की आवश्यकता होती है, तो वो जो ग्लूकोजन है, है ना, जो सॉरी जो आपका ग्लाइकोजन है वो कन्वर्ट हो जाता है फिर से किसमें, ग्लूकोज में, और हम उसको क्या कर देते हैं भाई, अपने कार्य में ले लेते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से हो जाता है कि मधुमेह रोग में अल्प मात्रा में स्थापित क्या होता है, इंसुलिन कम मात्रा में स्थापित होगा तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे और हमारे रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाएगी, डायरेक्टली ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाएगी। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, इंसुलिन की अल्प मात्रा स्थापित होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है। यहां दे रखा है कि मधुमेह रोग में रक्त में ग्लूकोज का स्तर किस प्रकार का होता है। मधुमेह जो रोगी है उसमें ग्लूकोज का स्तर कैसा होगा? अभी आपको बताया था मधुमेह रोग में इंसुलिन की जो हो जाती है मात्रा कम हो जाती है, इंसुलिन जो स्थापित होता है अग्न्याशय की बीटा कोशिकाओं से वो कम हो जाने लगता है और ग्लूकोज जो ग्लूकोज जो होता है ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पाता, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? बढ़ जाता है, ग्लूकोज बढ़ जाता है, घट जाता है, वैसा ही रहता है, या फिर ये सभी। अभी आपको बताया था जो ग्लूकोज होगा उसकी मात्रा रक्त में क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी, क्योंकि ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। तो राइट आंसर क्या जाएगा भाई? बढ़ जाती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है अग्न्याशय ग्रंथि की विशेष कोशिकाओं द्वारा स्थापित किया जाता है। जो अग्न्याशय ग्रंथि की विशेष कोशिकाएं होती हैं उनके द्वारा क्या स्थापित किया जाता है? ग्लूकोज, इंसुलिन, रक्त या फिर ग्लाइकोजन। तो राइट आंसर क्या होगा? अभी हमने देखा था अग्न्याशय की जो विशेष कोशिकाएं हैं, बीटा कोशिकाएं हैं, उनसे क्या निकलता है? इंसुलिन निकलता है, जो क्या करता है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मधुमेह रोग में शर्करा निकलने लगता है। जो मधुमेह रोग होता है उसमें शर्करा निकलने लगता है। कैसे निकलने लगता है? मूत्र द्वारा, थूक द्वारा, रक्त द्वारा, मल द्वारा। यहां पर कौन सा राइट होगा? तो आपको पता है जो मधुमेह रोगी होता है उसके जो शर्करा होती है वो कहां से निकलती है भाई? मूत्र के द्वारा निकलती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। जब हमारे रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाएगी तो वो क्या हो जाएगी? शर्करा के रूप में कन्वर्ट होकर कहां निकलेगी? मूत्र के द्वारा बाहर निकल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, मधुमेह रोग का मधुमेह रोग को प्रभावित करने वाला प्रमुख कारक है। कौन सा कारक है? मोटापा है, अनुवांशिकता है, मानसिक तनाव है, या फिर ये सभी हैं। तो जो मधुमेह रोग होता है उसमें क्या बढ़ जाएगा भाई? ग्लूकोज बढ़ जाएगा। ग्लूकोज बढ़ेगा तो क्या होगा? मोटापा बढ़ेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। उसका जो मोटापा होता है वह बढ़ने लगता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ होगा। अनुवांशिकता और मधुमेह रोग को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं भाई? ये सभी होंगे, क्योंकि मानसिक तनाव भी तो हो गया, मोटापा बढ़ेगा तो, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा होगा, मानसिक तनाव भी होगा। अब जब दो यहाँ पर मिल रहे हैं तो भाई अनुवांशिकता भी हो जाएगा, ठीक है, तीनों राइट होंगे भाई, तीनों राइट होंगे यहाँ पर, क्योंकि दो यहाँ पर मिल रहे हैं। मोटापा होगा तो मानसिक तनाव भी देखने को मिलने वाला है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मधुमेह रोग के लक्षण हैं। मधुमेह रोग के क्या लक्षण हैं? आपको क्या दिखाई देगा? बहुमूत्रता, बिल्कुल, ज्यादातर आप क्या करेंगे भाई, जो पेशेंट होंगे उसको पेशाब लगेगी। आगे बढ़ते हैं, अधिक प्यास लगना, बिल्कुल, जब पेशाब लगेगी भाई तो पानी बाहर निकलेगा तो प्यास भी लगने की जरूरत है, बिल्कुल, है ना। और भूख में वृद्धि होगी, बिल्कुल वृद्धि होगी। तो राइट आंसर क्या जाएगा? ये सभी हो जाएगा। बिल्कुल आराम से कर सकते हो क्वेश्चनों के लिए, है ना। आगे बढ़ते हैं।
ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित कौन करता है? अभी बताया था जो अग्न्याशय की बीटा कोशिकाओं से हैं उनसे एक हार्मोन्स निकलता है इंसुलिन, जो ग्लूकोज को किसमें कन्वर्ट करता है? ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? इंसुलिन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है। अरे भाई क्या कर रहा है तू, नीचे हो जाना। बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है। अब ये Important question है भी, इसको याद करना है बस, ठीक है। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है आपको बताना है, कितनी होती है भाई? 10 से 50 मिलीग्राम, 70 से 80 मिलीग्राम, 20 से 40 मिलीग्राम या 80 से 80 से 100 मिलीग्राम। तो राइट आंसर क्या होगा, यहां पर ध्यान देना है थोड़ा सा, ठीक है। ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है, तो वह होती है 70 से 80 मिलीग्राम। कितनी होती है भाई? 70 से 80 मिलीग्राम होती है। ग्लूकोज को याद कैसे करेंगे भाई? यहां पर ला आप इस प्रकार देख रहे हो, ला भी है और का इस प्रकार से है ना, तो बिल्कुल, तो इसको ऐड कर देना इस प्रकार से, बस 8 बन जाएगा तो याद रहेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा 70 से 80 मिलीग्राम। इस प्रकार से ट्रिक बना लीजिएगा, ठीक है, जो चीज याद नहीं होती ट्रिक बना के याद कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, डायबिटीज में किस तरह का मूत्र आने लगता है? मीठा मूत्र, शहद मूत्र और बा दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो भाई सबको पता है जो शर्करा होती है वो कैसी होती है, मीठी होती है, तो भाई मीठा मूत्र भी होगा, शहद मूत्र भी होगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, आ और बा दोनों हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इंसुलिन का स्थापित कहां से होता है? भाई इंसुलिन का स्थापित कहां से होता है? अभी आपको बताया था कहां से होता है, बीटा सेल से होता है अग्न्याशय के, जो क्या करता है, इंसुलिन का स्थापित करता है। इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखा है डायबिटीज के कितने प्रकार होते हैं। अब डायबिटीज के कितने प्रकार होते हैं, बस इस, इसको थोड़ा सा याद करना है, है ना, 2, 1, 3 या फिर 4। डायबिटीज के कितने प्रकार होते हैं, तो ध्यान रखना जो डायबिटीज के प्रकार होते हैं वो कितने होते हैं, 3 होते हैं। कैसे याद करोगे, आप डा देख रहे हो, डा इस प्रकार से बना हुआ है, तो इस प्रकार से 3 ही तो लग रहे हैं ना, यहां पर ऐसे कर दूं तो 3 ही तो लग रहे हैं, तो बिल्कुल 3 प्रकार से होता है। डायबिटीज के कितने प्रकार होते हैं भाई, 3 प्रकार होते हैं, याद हो गया। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भाई नेक्स्ट क्वेश्चन ऊपर क्यों नहीं हो रहा है, ये बिल्कुल मना कर रहा है क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 18 वर्ष में कौन सी डायबिटीज देखने को मिलती है? अगर व्यक्ति 18 वर्ष का हो जाता है तो कौन सी डायबिटीज देखने को मिल सकती है? प्रौढ़ में, बच्चे में, सॉरी 18 वर्ष में डायबिटीज देखने को मिलती है, किस में देखने को मिलती है? प्रौढ़ों में या फिर बच्चों में, वृद्धों में या फिर गर्भावस्था में। तो डायबिटीज किस में देखने को मिलती है यहां पर आपको बताना है।
18 वर्ष से अगर अगर 18 वर्ष का तो है तो किसमें देखने को मिलेगी? बच्चों में, सीधी बात है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? 18 ईयर्स में कौन सी डायबिटीज देखने को मिलती है? अब नाम तो नाम तो इसमें है नहीं, तो बच्चों में डायरेक्ट रखा है, ये क्वेश्चन ही थोड़ा सा मिस्टेक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है प्रौढ़ों को किस उम्र पर मधुमेह होता है? जो प्रौढ़ व्यक्ति होते हैं उन्हें, सॉरी बच्चों में, सॉरी यहाँ पर देखा है, देखो बच्चों में होती है कितने में? 18 वर्ष में, ध्यान रखना। बच्चे कितने वर्ष के होते हैं? 18 वर्ष के होते हैं, सीधी बात है। प्रौढ़ में यहाँ देखा है प्रौढ़ों में किस उम्र पर मधुमेह होता है, जो प्रौढ़ होते हैं उनमें किस उम्र पर जो मधुमेह होता है यहाँ पर आपको बताना है। तो प्रौढ़ किसे माना जाता है? 40 से 50 के बीच में होते होंगे, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? 40 से ऊपर की आयु में, है ना। बताया था प्रौढ़ कौन? 40 से 50। तो 40 से ऊपर की आयु में क्या देखने को मिलेगा? प्रौढ़ों को किस उम्र में मधुमेह होता है भाई? 40 से 50 की उम्र में होता है। बिल्कुल राइट हो जाएगा, आराम से निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, घाव भरने में देरी होती है कौन सी विटामिन से? बेरी बेरी, मधुमेह, एनीमिया या फिर डायरिया। राइट आंसर क्या होगा? घाव भरने में देरी होती है कौन सी विटामिन से? विटामिन हो जाएगा, सॉरी कौन सी बीमारी से, कौन सी बीमारी से, सॉरी सॉरी बीमारी से, ठीक है। तो आपको पता है हमारे रक्त में जब ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाएगी तो क्या होगा? प्रॉब्लम होने वाली है, है ना। तो घाव भरने में देरी होगी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा, मधुमेह। बिल्कुल आराम से देखो हमने निकाल लिया। घाव कब भरता है भाई? हमारा ब्लड में से तो निकलता है सीरम, उसी के द्वारा तो भरता है। प्लेटलेट्स बनते हैं, प्लेटलेट वहां पे आके इकट्ठे हो जाते हैं, प्रोथ्रोम्बिन आती है, है ना, ये सभी भूमिका वहां पे निभाती हैं, तभी तो क्या बनता है भाई? घाव बढ़ता है, वहां पर क्या बनता है? थक्का बनता है, है ना। जो हमारे ब्लड में ही प्रॉब्लम है, मधुमेह रोग है, शर्करा की मात्रा ज्यादा है, ग्लूकोज की मात्रा ज्यादा है, तो क्या होगी? घाव भरने में प्रॉब्लम होगी। तो बिल्कुल आराम से निकाल सकते हैं कौन सा? मधुमेह रोग। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि डायबिट डायबिटिक कीटोसिस क्या होता है? जो डायबिटिक कीटोसिस होता है वह क्या होता है, यहाँ पर आपको बताना है। रक्त बढ़ा, रक्त बढ़ना, प्यास अधिक लगना, ग्लूकोज बढ़ना, या फिर हो जाता है तुम्हारा कीटोन की मात्रा बढ़ना। कौन सा राइट होगा? डायबिटिक जो होता है, डायबिटिक कीटोसिस क्या होता है यहां पर आपको बताना है। तो क्या होगा? नाम में छुपा हुआ है कीटोसिस, तो क्या हो जाएगा? कीटोन की मात्रा बढ़ जाती है। राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question, त्वचा सूखना व ढीली होना, जीभ सूखना, होठ जगह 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 से फट जाना, यह सब किस बीमारी के लक्षण हैं? त्वचा सूखना, ढीली पड़ जाना, जीभ सूखना, होठ जगह जगह से फट जाना, यह सब किस बीमारी के लक्षण हैं? डायबिटीज के, एनीमिया के, डायरिया के, इनमें से कोई नहीं।
तो किसके हैं भाई? डायरिया क्या हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं, ठीक है। और यहाँ पर देखो एनीमिया रोग होता है, रक्त में लोहे की मात्रा जो कमी हो जाती है उससे, ऐसा भी कुछ नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा डायबिटीज हो जाएगा। क्या? डायबिटीज, ठीक है। जीभ क्या हो जाएगा? जीभ को सूखना हो जाएगा, होंठ जगह जगह से फटने लगेंगे, त्वचा ढीली पड़ जाएगी, ये सब किसके हैं? डायबिटीज के हैं। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है मधुमेह रोग में हल्के कार्य करने वाले व्यक्ति को शरीर भार के अनुसार कितनी कैलोरी देंगे? आप कितनी कैलोरी देंगे ये आपको यहाँ पर बताना है मधुमेह के बीमार के लिए, ठीक है। बहुत गड़बड़ कर रहा है ये सर्कल इसका आज। बिल्कुल राइट आंसर देगा, कौन सा राइट होगा? मधुमेह रोग में हल्के कार्य करने वाले व्यक्ति को शरीर भार के अनुसार कितनी कैलोरी देंगे? 40 kilo calorie, 30 kilo calorie, 36 kilo calorie या फिर 20 किलो कैलोरी। राइट आंसर क्या होगा? हमने क्या देखा था? मधुमेह, डायबिटीज, डायबिटीज में क्या देखने को मिल रहा था? इस प्रकार देखने को मिल रहा था 3, तो बिल्कुल याद रहेगा 30 किलो कैलोरी, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मधुमेह के व्यक्ति को प्रोटीन की आवश्यकता होगी, कितने प्रोटीन की आवश्यकता होगी ये बताना है। बताइएगा भी कौन सा बिल्कुल राइट होगा, 2 से 2.5 या 2 या फिर 1.15 या फिर 3, कौन सा राइट होगा? आंसर दीजिएगा। तो जो मधुमेह के व्यक्ति है उसे प्रोटीन की आवश्यकता कितनी होगी? 1 से 1.5 ग्राम प्रति बॉडी वेट। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, ठीक है। इन्हें बस कुछ क्वेश्चनों को ही बस याद करना है, बाकी तो आपको याद हो ही गए होंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब आप 1200 में से भी 100 क्वेश्चन याद नहीं कर सकते तो, तो बेकार हो, है ना। अगर 1200-1300 क्वेश्चन में से भी 100 क्वेश्चन अगर आप याद नहीं करोगे तो तो भाई बिल्कुल ही बेकार हो फिर तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ दे रखा है मधुमेह के व्यक्ति को बसा दिया जा, जाना चाहिए। मधुमेह के व्यक्ति जो है उसे बसा कितना दिया जाना चाहिए आपको बताना है, 95, 30, 80 या फिर 40। तो राइट आंसर क्या होगा? मधुमेह जो व्यक्ति है उसको बसा देना चाहिए, कितना देना चाहिए? बस यही क्वेश्चन तो याद करना है, बाकी तो सारे याद ही हो गए आपके लिए। तो क्या हो जाएगा भाई? तो यहां पर हो जाएगा 95 ग्राम देना चाहिए। कितने? 95 ग्राम देना चाहिए। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मधुमेह में कौन कौन खाद्य पदार्थ लेना चाहिए? ये तो सभी को पता है कौन कौन से लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, है ना। देखो गेहूं चना भी लेना चाहिए बिल्कुल, ज्वार ज्वार जौ सभी लेना चाहिए, ये तो आपको पता ही है। अरे कुछ ही क्वेश्चन तो है याद करने के लिए। आगे देखते हैं यहाँ पर प्राज्य प्राणिज्य भोज्य पदार्थों में एक मधुमेह व्यक्ति को क्या लेना चाहिए? प्राणिज्य भोज्य पदार्थ में एक मधुमेह व्यक्ति को क्या लेना चाहिए, यहां पर आपको आंसर देना है। दूध मछली बिल्कुल लेना चाहिए, मट्ठा छेना बिल्कुल लेना चाहिए, दही अंडे ये भी लेना चाहिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी, ये तो बिल्कुल लीजिए आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, डायबिटीज वाले व्यक्ति चीनी की जगह पर इस्तेमाल करते हैं क्या? बस चीनी है, शुगर नहीं ले सकते, बाकी सब ले सकते हो, है ना। डायबिटीज वाले व्यक्ति चीनी की जगह क्या इस्तेमाल करते हैं आपको बताना है। सैक्रीन, ग्लूकोज, सुक्रोज या इनमें से कोई नहीं, क्या करते हैं आपको बताना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ग्लूकोज तो करेंगे नहीं, ग्लूकोज तो वैसे ही ज़्यादा मात्रा है, और ना करेंगे सुक्रोज, क्योंकि सुक्रोज से क्या बनता है, ग्लूकोज बनता है, है ना। तो ना तो ये इस्तेमाल करेंगे ना ही ये इस्तेमाल करेंगे, तो कौन सा इस्तेमाल करेंगे भाई, सैकरीन इस्तेमाल करते हैं। राइट आंसर ऑप्शन आ, बिल्कुल ईजी है, आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मधुमेह व्यक्ति को क्या नहीं खाना चाहिए, मेथी दाना, मिठाइयां व केक, है ना। नेक्स्ट कह रहा है तुम्हारा अंकुरित चने व मूंग या ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा भाई, यहां पर आंसर देना है बिल्कुल। तो इसका आंसर जीगा कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। देखो कह रहा है नहीं खाना चाहिए, क्या कह रहा है, नहीं खाना चाहिए। नहीं क्या नहीं खाएंगे भाई, शुगर, जिसमें शुगर होगा वो हम नहीं खाएंगे। मेथी दाना बिल्कुल खाएंगे, अंगूर अंकुरित चने व मूंग बिल्कुल खाएंगे, मगर मिठाइयाँ व केक में क्या मिलेगा भाई, शुगर मिलेगा, बिल्कुल नहीं खाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। आगे देखते हैं, मधुमेह रोग संबंधित है किससे है, वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या फिर विटामिन, किससे संबंधित है भाई। फर्स्ट क्वेश्चन था, फर्स्ट क्वेश्चन था, वही क्वेश्चन रिपीट देखो, घुमाकर क्वेश्चन दे रखा है बस। मधुमेह रोग संबंधित है किससे भाई, कार्बोहाइड्रेट से है, और वहां क्या दे रखा था, कार्बोहाइड्रेट के उपापचय से होता है। बस थोड़ा सा घुमाकर क्वेश्चन दे दिया, यहां पर भी वही, वहां पर भी वही, तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बिना मधुमेह वाली महिलाओं में गर्भावस्था के दौरान उच्च रक्त शर्करा स्तर विकसित होना क्या कहलाता है, पूर्व मधुमेह, प्री एक्लेम्पेसिया, एक्लेम्पेसिया, फिर दे रखा है तुम्हारा गर्भावस्था मधुमेह, या फिर हो जाता है तुम्हारा एक्लेम्पेसिया। राइट आंसर क्या होगा, प्री एक्लेम्पेसिया, एक्लेम्पेसिया। बताएगा भाई राइट आंसर यहां पर क्या रहने वाला है। देखो बिना मधुमेह वाली महिलाओं में, उन्हें मधुमेह नहीं है, मगर गर्भावस्था के दौरान रक्त उच्च रक्त शर्करा स्तर आपको अगर विकसित हो रही है तो उसे हम क्या कहेंगे, गर्भावस्था मधुमेह कहेंगे। क्या कहेंगे, गर्भावस्था मधुमेह मधुमेह कहेंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा गैस्टेस गैस्टेशनल डायबिटीज है। गैस्टेशनल जो डायबिटीज है वह क्या है, गर्भावस्था में होती है, गर्भावस्था के बाद होती है, पूर्वावस्था में होती है, इनमें से कोई नहीं। कौन सा राइट होगा? जो तुम्हारा गैस्टेशनल डायबिटीज है, हमने क्या पढ़ा था गर्भावस्था में कि गर्भावस्था में जो गैस वगैरह होती है वो ज्यादा बनती है, सीधी बात है, है ना, पढ़ा था। अगर इससे पहले वीडियो नहीं देखे हैं तो नहीं पता होगी, पढ़ा था, बहुत अच्छे प्रकार से हमने इसे पढ़ा था। तो गैस्ट्रिन जो डायबिटीज होगी वो किसमें होगी भाई, बिल्कुल कब होगी ये, अरे गर्भावस्था में होगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। अच्छी प्रकार से हमने लगा लिया। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है इंसुलिन हार्मोन से किस प्रो पौष्टिक तत्व के चयापचय में सहायक है। देखो फिर फिर वही क्वेश्चन रिपीट हो गया, थोड़ा सा घुमा कर दिए फिर से।
इंसुलिन हार्मोन्स किस पौष्टिक तत्व के चयापचय में सहायक है? तो अभी हमने क्या पढ़ा था भाई, कार्बोहाइड्रेट के चयापचय में सहायक है। फर्स्ट क्वेश्चन, फिर इसके बाद फिर क्वेश्चन और फिर क्वेश्चन रिपीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, बस घुमा फिरा कर क्वेश्चन दे रखे हैं। इस खाद्य पदार्थ में, खाद्य पदार्थ से, इस खाद्य पदार्थ से मधुमेह में परहेज करना चाहिए। किससे करना चाहिए? पत्ता गोभी, शक्कर, दूध या फिर मक्खन। फिर रिपीट क्वेश्चन, थोड़ा सा कंफ्यूज कर कर क्या करना है अभी, शक्कर, ग्लूकोज नहीं लेना है हमें। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अरे बढ़ जा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मधुमेह रोग के लक्षण भी हो सकता है। मधुमेह रोग के लक्षण भी हो सकता है क्या? कोमा, एनीमिया या फिर कब्ज या फिर हो जाता है वजन में कमी। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? जब मधुमेह रोग के लक्षण भी हो सकता है, पहली बात तो वेट बहुत बढ़ जाएगा, मोटापा बहुत होगा, कभी कभी ये भी देखने को मिल जाता है कि वजन में कमी हो जाएगी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है तुम्हारा, निगलने में मुश्किल होती है क्या? निगलने में अगर मुश्किल होती है तो है क्या? डिस्फेजिया है, गैस्ट्रोपेरेसिस है या फिर नियोप्लासम, नियोप्लासम है या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो यहां पर राइट आंसर क्या रहने वाला है? अगर निगलने में प्रॉब्लम है तो क्या है भाई? डिस्फेजिया है। क्या है? डिस्फेजिया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। अगर निगलने में प्रॉब्लम हो रही है तो क्या हो जाएगा? डिस्फेजिया हो जाएगा। मतलब भूख की बात यहां पर हो रही है भाई, है ना। डिस्फेजिया इससे पहले भी देखा था हमने, निगलने में प्रॉब्लम हो रही है, मुश्किल हो रही है तो क्या होगा भाई? डिस्फेजिया है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां दे रखा है H B A one C की वह मात्रा जिससे ऊपर मनुष्य को मधुमेह से ग्रस्त माना जाता है। ये क्या होता है? ये होता है हीमोग्लोबिन ए वन सी। ये क्या होता है? इसका टेस्ट होता है मधुमेह का। एच आई मतलब एच बी जो दे रखा है, हीमोग्लोबिन ए वन सी जो है वो क्या है? मधुमेह से, मधुमेह का चेक करने के लिए एक टेस्ट होता है। इसमें बताना है अगर मधुमेह से ग्रस्त माना जाता है, कब माना जाता है ये आपको बताना है। अगर कोई व्यक्ति 6.5 से परसेंट से अधिक है, अगर इससे अधिक है तो क्या माना जाएगा भाई? वह मधुमेह से ग्रस्त माना जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। यहाँ देखो बढ़ते हुए दिखा रहा है ना, बढ़ते हुए दिखा रहा है, अगर इससे बड़ा है, अगर इससे ज्यादा है तो क्या होगा? मधुमेह से ग्रस्त माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मधुमेह है, मधुमेह है तो कितना होगा आपको बताना है। हीमोग्लोबिन ए वन सी, यहाँ पर ए वन सी होगा, एल नहीं होगा, ए वन सी, ठीक है। ए वन सी क्या है? सात परसेंट से अधिक है या सात परसेंट से कम है? तो अभी हमने क्या देखा था भाई, यहाँ तो देखो कुछ बढ़ रहा था मगर कम था। अगर सात परसेंट से कम है तो बिल्कुल मधुमेह उसे है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सात परसेंट से अधिक। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। ये पूछ सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है इस, इस चैप्टर से बहुत ही। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, मधुमेह संबंधित होता है। मधुमेह संबंधित होता है किससे? गुर्दा से, अगन्या से, यकृत से, इनमें से कोई नहीं। फिर देखो रिपीटेड क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया था, वहीं से क्वेश्चन घुमा फिरा कर पूछ रहा है। अग्न्याशय की क्या होती है, बीटा कोशिकाओं से लैंगरहैंस की बीटा कोशिकाओं से क्या निकलता है, इंसुलिन निकलता है। इंसुलिन अगर कम स्थापित होता है तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं कर पाते, ठीक है। इसीलिए क्या होता है, हमारे रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे क्या कहते हैं, जिसे हम मधुमेह रोग कहते हैं, डायबिटीज कहते हैं। अब कह रहा है मधुमेह संबंधित होता है, किससे होता है भाई, अग्न्याशय से संबंधित होता है। अग्न्याशय की बीटा कोशिकाएं इंसुलिन का स्थापित कम करेंगी तो ग्लूकोज की मात्रा हंड्रेड परसेंट बढ़ेगी। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है एक मधुमेह के रोगी के भोजन में बहुत अधिक कार्बोज का नियंत्रित नहीं किया जाता क्योंकि इससे निम्न हो सकता है। क्या हो सकता है भाई, कब्ज हो सकता है, ग्लाइकोशी ग्लाइकोस यूरिया हो सकती है, कीटोसिस हो सकता है, या फिर एटीए एटीएटोहारिया हो सकता है। कौन सा यहाँ पर राइट होगा, क्या नाम है, है ना, एस्टीएटोहारिया। राइट आंसर क्या होगा, एक मधुमेह के रोगी के भोजन में बहुत अधिक क्या है, कार्बोज है, बहुत अधिक जो है वो कार्बोज का नियंत्रण नहीं किया जाता। अगर बहुत अधिक कार्बोज का जो है वो नियंत्रण नहीं कर रहा है उसके भोजन में, तो वो कह रहा है तो क्या होगा, इससे निम्न हो सकता है। क्या हो सकता है भाई, क्या हो सकता है, तो क्या हो सकता है भाई, कीटोसिस हो सकता है। क्या, कीटोसिस हो सकता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा होगा। कार्बोज का अगर नियंत्रण नहीं करोगे तो क्या होगा, कीटोसिस। नाम में ही छुपा हुआ है, यहां पर का और यहां पर भी का, तो कार्बोज का नियंत्रण नहीं करेंगे भोजन में मधुमेह के रोगी के लिए तो क्या हो सकता है, कीटोसिस हो सकता है। आराम से याद हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। याद रखा है बेकिंग द्वारा, क्या बेकिंग द्वारा बनाए गए पदार्थ निम्न में से जिन रोगियों को नहीं दिए जाते चाहिए, नहीं दिए जाने चाहिए, उन्हें क्या कहते हैं? बेकिंग द्वारा। अगर बेकिंग द्वारा बनाए जाएंगे तो उनमें क्या होता है भाई, ग्लूकोज की मात्रा होती है ज्यादा। पहली बात क्या होती है, ग्लूकोज की मात्रा ज्यादा होती है। जो बेकिंग द्वारा बनाएंगे ग्लूकोज की मात्रा हंड्रेड परसेंट ज्यादा होगी। तो यहाँ पर क्या होगा, किसको नहीं दिए जाएंगे भाई, नेफ्राइटिस को, एनीमिया को, या फिर हो जाता है मधुमेह को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मधुमेह के व्यक्ति को नहीं दिए जाएंगे, क्योंकि बेकिंग के द्वारा बनाते हैं उसमें शुगर का इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, मधुमेह के रोगी को इनमें से कौन सा आहार देते हैं? निम्न कैलोरी तथा सामान्य प्रोटीन, उच्च कैलोरी तथा निम्न प्रोटीन, आ और बा दोनों इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा राइट होगा, कौन सा राइट होगा? आपको पता है क्या देंगे भाई, मधुमेह के रोगी को हम उच्च कैलोरी देंगे। क्या देंगे, उच्च कैलोरी देंगे। प्रोटीन कैसे देंगे भी, सामान्य देंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। ठीक है, बहुत ईजी क्वेश्चन था, आराम से कर सकते थे, क्योंकि मधुमेह के रोगी को हम क्या करेंगे भाई, प्रोटीन ज़्यादा नहीं दे सकते। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, प्रोटीन सामान नहीं दिया जाएगा क्योंकि उसमें क्या होता है अभी, ग्लूकोज की मात्रा होती है, पता ही है आपको, जो हमें ऊर्जा देती है ना। बिल्कुल शरीर को बनाने में क्या है, प्रोटीन का बहुत महत्वपूर्ण होता है और शुगर का भी होता है। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर।
अब यहाँ पर हाइपरटेंशन की बात करते हैं, मतलब हाई ब्लड प्रेशर, ठीक है। हाइपरटेंशन मतलब हाई ब्लड प्रेशर यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है। दो टॉपिक देखेंगे यहाँ पर, एक होता है डायबिटीज और एक होता है हाइपरटेंशन, ठीक है। तो हाइपरटेंशन से फर्स्ट ही क्वेश्चन आपके सामने कोई कुछ इस प्रकार से हो जाता है। तो आपको मधुमेह सब हो गया कंप्लीट, मुश्किल से तीन या चार ही क्वेश्चन तो हैं। चालीस क्वेश्चन में से अगर तीन चार क्वेश्चन अगर याद नहीं करोगे तो आप क्या करोगे ये बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा हाइपरटेंशन, यहां दे रखा है उच्च रक्तचाप के रोगी को किस प्रकार का आहार देना चाहिए। अगर उच्च रक्तचाप का कोई रोगी है तो उसे क्या आहार देंगे आपको बताना है। चाय कॉफी दोगे या फिर हो जाता है संतुलित आहार दोगे, अंडा दोगे, मांस मुर्गा दोगे, क्या दोगे भाई आपको बताना है। जब उच्च रक्तचाप व्यक्ति को है तो भाई सामान संतुलित जो आहार होगा वो उसे हम प्रोवाइड करा देंगे, भाई तुम यही खाओ, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। उच्च रक्तचाप के रोगी के लिए वर्जित है, क्या वर्जित है, क्या वर्जित है? अगर उच्च रक्तचाप है तो क्या वर्जित है? बीड़ी सिगरेट, मांस मुर्गा, घी मक्खन या फिर ये सभी। तो बिल्कुल भैया उच्च रक्तचाप जब उसके अंदर है तो ना हम देंगे बीड़ी सिगरेट देंगे, ना मांस मुर्गा देंगे, ना ही हम क्या देंगे, घी मक्खन देंगे। उच्च रक्तचाप क्यों होता है? पहली बात जो हमारी जो कह सकते हैं जो नसें वगैरह होती हैं, ठीक है, उनमें क्या होता है, कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? कोलेस्ट्रॉल जो होता है जो जमा हो जाता है, वसा जमा हो जाती है, और इसकी जो नाड़ी होती है, नाड़ी का जो व्यास होता है अंदर का, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जब कम होगा तो उसमें क्या होगा, प्रेशर ज़्यादा होगा, है ना। तो ये होता है उच्च रक्तचाप, ठीक है। तो इसमें क्या देंगे, बीड़ी सिगरेट नहीं देंगे, ठीक है। इससे क्या होती हैं, ये कमज़ोर हो जाती हैं। मांस और मुर्गा नहीं देंगे, जो कि इसमें इसकी मात्रा ना बढ़े, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ना बढ़े। घी और मक्खन भी नहीं देंगे, क्योंकि बढ़ेगी तो भाई और भी छोटे होंगे, फिर उच्च रक्तचाप और भी बढ़ेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च रक्तचाप में रोगी का रोगी को आहार में देना चाहिए क्या? कम कैलोरी का आहार, रिफाइंड तेल, कम नमक, ये सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? देखो यहाँ पर रिफाइंड तेल दे सकते हो, ठीक है, उसमें क्या होगा, बस एक प्रकार से कम होगी। बाकी बात करते हैं कम कैलोरी का आहार देंगे तो ये भी राइट है, कम कैलोरी देंगे। कम नमक चाहिए तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दा, ये सभी देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च रक्तचाप के लक्षण हैं। उच्च रक्तचाप के लक्षण क्या हैं? चक्कर आना, सिर में दर्द, उल्टी होना, ये सभी। तो बिल्कुल ये सभी हो जाएंगे। जब उच्च रक्तचाप होगा तो घबराहट बिल्कुल होगी, चक्कर आना भी होंगे, फिर सिर में दर्द भी होंगे और उल्टी भी देखने को मिलेंगी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, उच्च रक्तचाप का लक्षण नहीं है, सिर में दर्द, स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ना या फिर जी मिचलना। देखो सिर में दर्द भी होगा, जी मिचलना भी हो जाएगा, नींद की कमी भी होगी, मगर स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ना ये नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखो आराम से आप कर सकते हैं, है ना, इससे कोई रिलेटेड नहीं है। आगे देखते हैं, निम्न में उच्च रक्तचाप का लक्षण है।
अब यहाँ देखा है उच्च रक्तचाप का, सॉरी उच्च रक्तचाप का कारण क्या है? धमनी क्या रखा है पहला, धार्मिक गतिविधियां, धूम्रपान और मदिरापान, फिर दे रखा है तुम्हारा खेल आ, खेल खेलना या फिर सामाजिक कारण। तो सामाजिक कारण से तो होगा नहीं, ना ही होगा खेल कूद से। धार्मिक गतिविधियों से होगा बिल्कुल नहीं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? धूम्रपान और मदिरापान से, धूम्रपान और मदिरापान से। ऑप्शन काट के निकाल सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में उच्च रक्तचाप का कारण नहीं है, कौन सा नहीं है? पौष्टिक आहार, मानसिक तनाव, मोटापा या फिर हो जाता है तुम्हारा धूम्रपान मदिरापान। धूम्रपान मदिरापान तो है ही बिल्कुल, मोटापा भी हो जाएगा और मानसिक तनाव भी हो जाएगा, मगर पौष्टिक आहार नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। ठीक है, जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। अरे हो जा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है तुम्हारा सिस्टोलिक रक्तचाप कितना होता है? जो सिस्टोलिक रक्तचाप होता है वह कितना होता है अपना आपको बताना है। कितने प्रकार का रक्तचाप होता है? रक्तचाप होता है दो, एक होता है सिस्टोलिक, एक होता है डायस्टोलिक। तो पूछ रखा है सिस्टोलिक रक्तचाप होता है वो कितना होता है? सिस्टोलिक रक्तचाप जो होता है वो होता है 120। अगर डायस्टोलिक की बात करेंगे तो वह होता है 80, इसीलिए लिखते हैं बारह बटे एक सौ बीस, एक सौ बीस बटे अस्सी, है ना, एक सौ बीस बटे अस्सी एम एम एच जी लिखते हैं ना, तो यही हो जाएगा वही। ये हो जाता है पहले वाला सिस्टोलिक, बाद वाला हो जाता है डायस्टोलिक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, डायस्टोलिक रक्तचाप कितना होता है? अभी हमने बताया था कितना होता है, अभी 80 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च रक्तचाप की तीन अवस्थाएं कौन सी हैं? जो उच्च रक्तचाप होता है उनकी तीन अवस्थाएं कौन सी हैं? मध्य अवस्था, साधारण अवस्था, गंभीर अवस्था या फिर ये सभी। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा आपको बताना है। बिल्कुल ये सभी हो जाएगा, जो लोग दा दे रहे हैं बिल्कुल राइट आंसर। रक्तचाप की तीन अवस्थाएं कौन सी होती हैं? मध्य अवस्था, साधारण अवस्था और गंभीर अवस्था। ठीक है, आगे देखते हैं, भय, क्रोध, पीड़ा, चिंता के चिंता में रक्तचाप कैसा होता है? भाई बिल्कुल कैसा होगा? दिल की धड़कन कैसी होती है? भाई बढ़ जाती है। तो राइट आंसर क्या होगा? आ, कोई क्रिया नहीं होती है क्या? तो पता है क्या? आ, बराबर रहता है, भाई कोई क्रिया नहीं होती, ये तो गलत है। बराबर बराबर रहता है, बराबर भी नहीं रहता है। घटता है, घटेगा तो नहीं, क्या होगा भाई? दिल की धड़कन क्या होती है? तेज हो जाती है। रक्तचाप कैसा होता है? बढ़ जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखा रखा है, उच्च रक्तचाप में उच्च रक्तचाप में कैसा आहार नहीं लेना चाहिए? जो उच्च रक्तचाप होता है उसमें कैसा आहार नहीं लेना चाहिए? संतुलित आहार, असंतुलित आहार या फिर सुपाच्य भोजन या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? उच्च रक्तचाप में कैसा आहार नहीं लेना चाहिए? तो भाई संतुलित आहार नहीं लेना चाहिए, सॉरी असंतुलित या संतुलित, असंतुलित होना चाहिए यहाँ तो।
हाँ ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा ही होगा। असंतुलित आहार नहीं लेना चाहिए। कैसे लेना चाहिए? संतुलित आहार लेना चाहिए, ये राइट होगा, ठीक है। और सुपाच्य भोजन होना चाहिए, इनमें से कोई नहीं, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च रक्तचाप में कौन सा आहार देते हैं? कौन सा आहार देते हैं, देते कौन सा है आपको बताना है। कैंपनर आहार, ब्लेंड आहार, सिप्पी आहार, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा देते हैं भाई? कैम्पलर आहार देते हैं। उच्च रक्तचाप में कैसा देंगे? कैम्पलर आहार देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैम्पलर आहार में संतुलित होते हैं। कैम्पलर आहार में क्या संतुलित होते हैं? कम प्रोटीन होते हैं, कम वसा कैलोरी होती है, कम सोडियम होता है, या फिर ये सभी। तो कौन सा राइट होगा भाई? कम वसा कैलोरी तो ये तो भाई बिल्कुल बहुत बहुत ही आवश्यक है, और प्रोटीन भाई मिलेगी तो क्या होगा? वसा भी बनेगी, फैट भी बनेगा, सब कुछ होगा, तो ये भी नहीं दे सकते, है ना। क्या हो जाएगा? आहार में सम्मिलित होते हैं, कैम्पलर आहार में सम्मिलित होते हैं यार, होते हैं, अच्छा देते हैं कैम्पलर आहार। कम, अरे सही तो है, कम वसा और कैलोरी दे रहे हैं, कम वसा दे रहे हैं ना, तो बिल्कुल ये भी राइट हो जाएगा। कम सोडियम, बिल्कुल ये दो तो हो गए, तो कम प्रोटीन, कम ही प्रोटीन दे रखा है ना, तो बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। सभी कम की बात कर रहा है तो बिल्कुल राइट है। तो कैम्पलर आहार में सम्मिलित होते हैं क्या? कम, कम दे रखा है ना यहाँ पर, कम वसा कैलोरी होती है, यहाँ पर भी देखो कम दे रखा है, कम प्रोटीन देना चाहिए और यहाँ पर भी कम सोडियम देना चाहिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, याद रखा है रक्तचाप किसमें अधिक देखा जाता है? जो रक्तचाप होता है वो किसमें अधिक देखते हैं? बच्चों में, पुरुषों में, महिला में, या फिर ये सभी में? तो जो रक्तचाप जो कम हो, जो अधिक होता है, रक्तचाप किसमें अधिक देखा जाता है? किसमें देखते हैं रक्तचाप अधिक? भाई पुरुषों में देखा जाता है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, ये तो आपको पता ही होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कौन सा पोषक तत्व अधिक मात्रा में लेने से उच्च रक्तचाप होता है? अगर पोषक तत्व हम अगर अधिक लेंगे तो उच्च रक्तचाप होगा, तो वह कौन सा हो जाएगा? मैंने आपको बताया था नाड़ी में क्या जम जाता है भाई, बसा जम जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, है ना। अधिक मात्रा में लेने से उच्च रक्तचाप होगा किससे? बसा से। नेक्स्ट बढ़ते हैं यहाँ पर कोलेस्ट्रॉल। यहाँ रखा है उच्च रक्तचाप का रोगी बा स्वभाव कैसा होगा? अगर उच्च रक्तचाप का रोगी है तो इसका स्वभाव कैसा होगा? ये कह रहा है तुम्हारा खुशनुमा होगा, प्रसन्नचित्त होगा, चिंता चिंता चिड़ा होगा, अरे चिड़चिड़ा होगा, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? चिंता चिता चिता आ रही है। उच्च रक्तचाप का रोगी का स्वभाव कैसा होता है? खुशनुमा होता है क्या?
या फिर प्रसन्नचित्त होता है, या चिड़चिड़ा होता है, या फिर ये सभी। अब जब चिड़चिड़ा होगा तो खुश नहीं होगा ना, प्रसन्नचित्त होगा, तो राइट आंसर क्या होगा भाई? चिड़चिड़ा ही होगा। ठीक है, कैसा होता है? चिड़चिड़ा होता है। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है उच्च रक्तचाप उत्पन्न होता है किसके उचित कार्य ना करने से। उच्च रक्तचाप उत्पन्न होता है किसके उचित कार्य ना करने से? तो हृदय बा रक्त, किडनी बा एंजाइम, यकृत बा फेफड़े, या फिर ये सभी। तो उच्च रक्तचाप क्यों होगा भाई? रक्त से संबंधित है, तो हृदय और रक्त से हो जाता है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर यहां पर रहने वाला है आ। क्या रहेगा? हृदय व रक्त से संबंधित है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है उच्च रक्तचाप कितने प्रकार का होता है? जो उच्च रक्तचाप है वो कितने प्रकार, डायबिटीज कितने प्रकार का था? डायबिटीज तीन प्रकार का होता है। यहाँ रखा है उच्च रक्तचाप कितने प्रकार का होता है? दो, एक, तीन या फिर चार। दो, एक, तीन या फिर चार। तो उच्च रक्तचाप जो होता है भाई कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। कैसे याद कर लो, चलो। एक होता है अलिंद, एक होता है निलय, है ना। चार भाग होते हैं, दो अलिंद होते हैं, दो निलय होते हैं। कितने प्रकार के? दो ही तो होते हैं। तो इस प्रकार से दो दो याद रहेगा कि उच्च रक्तचाप कितने प्रकार के होते हैं भाई? दो प्रकार के होते हैं। अलिंद निलय से हमने याद कर लिया। तो आगे बढ़ते हैं, याद रखा है नमक कैसा सम्मिलित करना चाहिए, नमक कैसा सम्मिलित करना चाहिए एक उच्च रक्तचाप वाले रोगी के आहार में? हल्का, बिल्कुल नहीं, अधिक या फिर बराबर। तो कैसा करोगे भाई? हल्का यूज करोगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात बात करते हैं, उच्च रक्तचाप रोगी रोग किससे संबंधित है? जो उच्च रक्तचाप रोग है वो किससे संबंधित है? अमाशय, हृदय, फेफड़े या फिर यकृत। तो ये भी इजी है, किस संबंध है भाई? हृदय से संबंधित है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च रक्तचाप का एक कारण यह भी है, कौन सा? संतुलित आहार, मोटापा, अंकुरित दालें या फिर स्वास्थ्य व्यक्ति। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? बिल्कुल उच्च रक्तचाप का एक कारण यह भी है, कौन सा है? मोटापा। मोटापा बढ़ेगा, कोलेस्ट्रॉल बढ़ेगा, नसों में जो होंगी उसमें क्या होगा भाई? फैट जमा होगा और उनका व्यास कम होगा, फिर रक्तचाप बिल्कुल बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए? ये वेरी इंपॉर्टेंट। देखो एक क्वेश्चन, इतने क्वेश्चनों में से बीस तेईस क्वेश्चन है, तेईसवा क्वेश्चन है, तेईस क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपको याद करने के लिए बस दिया, तो इतना भी नहीं कर सकते तो बिल्कुल आपका पढ़ना ही बेकार है फिर तो, ठीक है। टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए? 200 कम हो 200 से, 200 से सॉरी 200 से आ, कम हो कह रहा ना, ज़्यादा कह रहा है, 200 ज़्यादा कह रहा है यहाँ तो 200 ज़्यादा हो, 200 से कम हो या फिर 300 से ज़्यादा हो या इनमें से कोई नहीं। तो टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए ये बताना है। 200 से ज़्यादा, 200 से कम, 300 से ज़्यादा, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा होगा भाई? 200 से ज़्यादा होगा या फिर 200 से कम होगा?
राइट आंसर क्या हो जाएगा? 200 से ज्यादा। टोटल कोलेस्ट्रॉल कितना होना चाहिए? 200 से ज्यादा होना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं यहाँ पर एलडीएल, जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल है का कुल कितना मिलीग्राम होना चाहिए? एलडीएल कोलेस्ट्रॉल का कुल कितना मिलीग्राम होना चाहिए आपको बताना है। 300 से अधिक, 100 से अधिक, 200 से कम, 100 से कम। तो राइट आंसर क्या होगा? डी एलडीएल जो है वो कोलेस्ट्रॉल का कुल कितना मिलीग्राम होना चाहिए? भाई यहाँ पर होना चाहिए 100 से अधिक मिलीग्राम प्रति, यहाँ पर क्या होगा? डी डीएल का मतलब क्या होगा? डायस्टोलिक, हाँ कोलेस्ट्रॉल डायस्टोलिक होगा, क्या होगा इसका? डीएल का डायस्टोलिक लिपोप्रोटीन, ठीक है, डेंसिटी होगा यहाँ पर, डेंसिटी होगा, सॉरी यहाँ पर डी का मतलब होगा डेंसिटी और लिपोप्रोटीन, ठीक है, डेंसिटी लिपोप्रोटीन होगा डी I D L का मतलब डेंसिटी लिपोप्रोटीन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, 100 से अधिक एम मिलीग्राम प्रति डेंसिटी डेंसिटी लिपोप्रोटीन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ देखा है एच डी एल कोलेस्ट्रॉल कितना मिलीग्राम होना चाहिए? एच डी एल कोलेस्ट्रॉल कितना मिलीग्राम होना चाहिए? 10 से 50 मिलीग्राम, 40 से 60 मिलीग्राम, 20 से 30 मिलीग्राम या इनमें से कोई नहीं। डेंसिटी लिपोप्रोटीन, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा? आंसर दीजिएगा फटाफट। तो ये हो जाएगा 40 से 60 मिलीग्राम प्रति density lipoprotein. Right answer option number बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सीरम ट्राइग्लिसराइम ट्राइग्लिसराइस ट्राइग्लिसराइस की कितनी आवश्यकता होनी चाहिए? बस इतने ही थोड़े से क्वेश्चन है, बस यही याद करना है आपको, ठीक है। कुछ क्वेश्चन याद करना है, बाकी तो याद करा ही दिए मैंने। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है 26 का? तो वह हो जाएगा भाई 150 से अधिक, ठीक है, 150 से अधिक बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च दाब के कारण ऑप्टिक तंत्रिका का नष्ट होना क्या कहलाता है? ग्लूकोमा, डिस्प्लेसिया, डिस्गोसिया या फिर हाइपोमिया। तो राइट आंसर क्या होगा यहां पर आपको बताना है। यहां कह रहा है उच्च दाब के कारण ऑप्टिक तंत्रिका का नष्ट होना। अगर उच्च दाब है मतलब उच्च रक्तचाप है और आपकी ऑप्टिक तंत्रिका नष्ट हो गई है तो वह क्या है? तो वह हो जाएगा डिस्प्लेसिया। क्या हो जाएगा भाई? डिस्प्लेसिया हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च रक्तचाप का जोखिम कारक है। उच्च रक्तचाप का जोखिम कारक क्या है आपको बताना है।
तो कौन सा भाई यहाँ पर राइट होगा? कोलेस्ट्रॉल हो जाएगा, आपको बता रखा है, बसा हो जाएगी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? सी एच ओ हो जाएगा, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है भोजन से भोजन से सोडियम की अधिक मात्रा से होता है। अगर भोजन में सोडियम की अधिक मात्रा है तो क्या होगा? निम्न रक्तदाब, रक्तदाब बढ़ना, बार बार मूत्र विसर्जन होना, इनमें से कोई नहीं। कौन सा राइट होगा? रक्तदाब बढ़ना हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर दीजिएगा कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। यहां दे रखा है निम्न कैलोरी, निम्न वसा, निम्न सोडियम सामान्य प्रोटीन के साथ प्रस्तावित किया जाता है। किसमें? निम्न कैलोरी, निम्न वसा, निम्न सोडियम सामान्य प्रोटीन के साथ प्रस्तावित किया जाता है। सभी चीज कम दी जा रही हैं, किसमें देंगे? मधुमेह में। मधुमेह में क्यों देंगे? पीलिया में, उच्च रक्तचाप में, या फिर पेप्टिक सल्फर में। तो किसमें देंगे भाई? उच्च रक्तचाप में हर चीज को कम किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा उपकरण रक्तचाप मापने के काम आता है? भाई वेरी important question है, है ना, इंपॉर्टेंट हो गया ये। निम्न में से कौन सा उपकरण रक्तचाप मापने के काम आता है? थर्मोमीटर या फिर लक्समीटर, गोनियोमीटर, स्फाइग्नोमैनोमीटर। तो कौन सा राइट होगा? स्फाइग्नोमैनोमीटर रक्त का वो मापते हैं, धड़कन मापते हैं, ठीक है। और बताइएगा यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? थर्मामीटर भी नहीं होगा, ताप नापते हैं। अब दो ही बचे हैं, दो में से कौन सा राइट होगा? अब दो में से भी कौन सा राइट होगा आपको बताना है। अरे मैं भी क्या कर रहा हूँ, रक्तचाप ही तो नाप रहे हैं ना, दिल की धड़कन भाई, रक्तचाप ही नाप रहे हैं, स्फग्नोमैनोमीटर होगा, स्फग्नोमैनोमीटर होगा, ठीक है। रक्त, सॉरी मैं भी क्या कर रहा हूँ यार, रक्तचाप ही नाप रहे हैं ना, दिल की धड़कन ही नाप रहे हैं, तो स्फग्नोमैनोमीटर ही होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा होगा, ध्यान से नहीं पढ़ रहा उसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? यहां दे रखा है उच्च रक्तचाप में मरीज को निम्न पदार्थ कम मात्रा में लेना चाहिए, चीनी, नमक, नींबू, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा भाई? नमक को कम मात्रा में लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है शरीर में कोलेस्ट्रॉल का निर्माण किस अंग में होता है? शरीर में जो कोलेस्ट्रॉल होता है उसका निर्माण किस अंग में होता है? वेरी important question. आंत में, अमाशय में, यकृत में या फिर हृदय में? तो राइट आंसर क्या होगा भाई? यकृत में होता है फैट का निर्माण। आगे बढ़ते हैं, बहुत important question है भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है तुम्हारा?
सैटेडियोमीटर, जो सैटेडियोमीटर है वो संबंधित है किससे? रक्तचाप से, ऊंचाई से, लंबाई से या फिर त्वचा से। तो सैटेडोमीटर है वो किससे है भाई? ऊंचाई से संबंधित है। याद कैसे करेंगे? सैटे मतलब सैटेलाइट कहाँ होता है? ऊपर, तो ऊपर से संबंधित हो जाएगा। याद हो गया ना। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है इन्फेंटोमीटर संबंधित है। इन्फेंटोमीटर किससे संबंधित है? तो ये किससे होता है? लंबाई से, चौड़ाई से, चौड़ाई से, ऊंचाई से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो स्फेंटोमीटर होता है वो होता है अपने किससे? लंबाई से संबंधित होता है। दोनों को याद कर लेना, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है थर्टी सिक्स, जे एन सी सात के वर्गीकरण के अनुसार सिस्टोलिक तथा डायस्टोलिक रक्तचाप के हस्तक्षेप करने पर का स्तर क्या है, आपको बताना है। तो आपको बताया था मैंने कौन सा होता है, सिस्टोलिक डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो होता है, सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर कितना होता है? एक सौ बीस होता है, है ना, बिल्कुल सिंपल है। और जो डायस्टोलिक होता है वो कितना होता है? वो अपना होता है कितना? अस्सी। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ ही राइट हो जाएगा। कौन सा होगा भाई? ऑप्शन नंबर आ ही राइट हो जाएगा, है ना, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहां दे रखा है तुम्हारा ग्वार से, ग्वार से फली में, ग्वार की फली में होना चाहिए, ग्वार की फली में कौन कोलेस्ट्रॉल को कम कर देता है? ग्वार की जो फली है उसमें कौन कोलेस्ट्रॉल को कम कर देता है? ग्वार गम प्लाज्मा या फिर सीलिया, सिलिकॉन, इनमें से कोई नहीं। कौन कम करता है आपको बताना है। तो कौन कम करता है? ग्वार गम प्लेमा, प्लाज्मा, सॉरी ग्वार गम प्लाज्मा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा जेल की श्यानता, क्या चीज? जेल की श्यानता ग्लूकोज बढ़ाने में मदद करती है। जेल की श्यानता ग्लूकोज बढ़ाने में मदद करती है, गाजर, मूली, सेम या फिर ग्वार की फली से। तो राइट आंसर क्या होगा? तो यहां पर भी राइट आंसर क्या होगा? ग्वार की फली। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। इससे पहले देखा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कह रहा है एम यू एफ ए मुक्त आहार के कार्य हैं, कौन सा है? बसा को इकट्ठा करना या फिर सीरम से बसा की मात्रा नियंत्रित करना या फिर हो जाएगा और बात दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा भाई? सीरम में, है ना, सीरम में, ब्लड के अंदर सीरम में बसा की मात्रा का नियंत्रित करना हो जाएगा एच यू एफ ए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है?
थोड़ा सा करते हैं, बिल्कुल क्वेश्चन हमारा कह रहा है यहाँ पर फोर्टी, कह रहा है उच्च रक्तचाप किसके लिए खतरा है। जो उच्च रक्तचाप है वह किसके लिए खतरा है आपको बताना है। वृक्क के लिए, हृदय के लिए, यकृत के लिए, इनमें से कोई नहीं। तो किसके लिए भाई? उच्च रक्तचाप हृदय के लिए खतरा है। आगे बढ़ते हैं, उच्च रक्तचाप किसकी मात्रा को बढ़ाता है? जो उच्च रक्तचाप है वो किसकी मात्रा को बढ़ाता है? शर्करा की, कोलेस्ट्रॉल की, खून की, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो किसकी मात्रा को बढ़ाएगा भाई? अरे इजी है ना, किसकी बताए बढ़ाएगी? कोलेस्ट्रॉल मतलब वसा की मात्रा को बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां रखा है एथिरो एथिरोस्क्लेरोसिस, एथिरोस्क्लेरोसिस कैलोरेसिस में एचडीएल की मात्रा होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए आपको बताना है। 40 ग्राम से अधिक, 90 ग्राम से अधिक, 80 ग्राम से अधिक, 90 ग्राम से कम, कौन सा यहाँ पर राइट रहने वाला है? तो कितनी हो जाएगी भाई? 40 ग्राम से अधिक होनी चाहिए एचडीएल की मात्रा। आगे देखते हैं, कह रहा है किससे उच्च रक्तचाप का खतरा होता है? किससे उच्च रक्तचाप का खतरा हो खतरा होता है? अधिक पोटेशियम, अधिक वसा, अधिक नमक, अधिक पोटेशियम और बा दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा राइट होगा भाई? उच्च रक्तचाप का खतरा होता है किससे? अगर अधिक नमक लोगे, कम पोटेशियम लोगे तो आपको क्या होगा भाई? उच्च रक्तचाप का खतरा बढ़ेगा। आगे देखते हैं, उच्च रक्तचाप में किससे लाभ होगा? व्यायाम से, नियमित कम नमक से, उचित आहार से, ये सभी। तो भाई ये सभी पूरा पढ़ लिया, इतना भी ना समझ में आया तो बेकार है, है ना। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने क्वेश्चन देखे कितने, कम से कम 85 क्वेश्चन प्लस किए हैं, 85 क्वेश्चन प्लस किए हैं। और फ्रेंड्स याद करने को आपके लिए सिर्फ कितने दिए गए हैं, ओनली देखें 8 से 10 क्वेश्चन आपको ही बस याद करना है, बाकी तो मैंने आपको याद करवा ही दिए, ठीक है। ये आपने हाई स्कूल इंटर में भी अच्छी प्रकार से पढ़े होंगे, मगर फिर भी आपने कितने, अगर 85 में से आपने 8 और 8 या 10 क्वेश्चन अगर याद नहीं किए तो भी बेकार है, है ना। तो फ्रेंड एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाना चाहिए एग्जाम में, 100 में से कम से कम 80 प्लस क्वेश्चन तो होना ही होना चाहिए। ये नहीं कि 80% लोग दे रहे हैं, अब उसमें से 80% याद किया तो भाई किया क्या, फिर मुश्किल से 50 क्वेश्चन करके आओगे। अब 50 क्वेश्चन करोगे या फिर 80 क्वेश्चन करोगे वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, PDF डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम पर जाना है। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।